Hello guys, this is Upasana Singh और हमने अपने ऑलमोस्ट java Tutorial के प्लेलिस्ट का सभी बेसिक कॉन्सेप्ट्स क्लियर कर लिए हैं और अब हम कंट्रोल फ्लो के सेक्शन पे आ चुके हैं। सो कंट्रोल फ्लो के सेक्शन पे आज हम जानेंगे For Loop के बारे में। सो For Loop का यूज़ बेसिकली हम लोग एक पीस ऑफ कोड को रन करने के लिए करते हैं स्पेसिफिक नंबर ऑफ टाइम्स, जैसे कि हमें नीड होती है अपनी नीड के हिसाब से। syntax इसका कुछ ऐसा है कि हम यहाँ पे फॉर यूज़ करते हैं। फॉर के अंदर हम अपने यहाँ पे ब्रैकेट्स का यूज़ करते हैं, स्मॉल ब्रैकेट्स। उसके बाद हम अपने कर्ली ब्रेसेस का यूज़ करते हैं। कर्ली ब्रेसेस के अंदर हम अपने कोड लिखते हैं एंड इन स्मॉल ब्रैकेट के अंदर हम पहले अपने कोड को इनिशलाइज करते हैं, फिर उसका एक बुलियन एक्सप्रेशन सेट करते हैं एंड देन उसको अपडेट करते हैं, मतलब यहाँ पे हम अपना इंक्रीमेंट करते हैं, डिक्रीमेंट करते हैं। देन उसकी में हम वर्किंग जानेंगे। I know अभी आपको ये चीज़ समझ में नहीं आ रही होगी, तो चलिए आइए प्रैक्टिकली समझते हैं मैं कैसे syntax की बात कर रही हूँ। सो फर्स्टली मैं यहाँ पे एक क्लास क्रिएट कर लेती हूँ For Loop के लिए। हमारे यहाँ पे क्लास क्रिएट हो चुकी है एंड देन सपोज मुझे यहाँ पे प्रिंट करने हैं नंबर्स वन टू टेन। सो हम For Loop का यूज़ करके वन से टेन तक की अपनी काउंटिंग कैसे प्रिंट करेंगे वो मैं आपको एग्जाम्पल के थ्रू, For Loop के थ्रू समझाने वाली हूँ। सो, जैसा कि आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पे बेसिक खाली तीन लाइन का कोड लिखा है हार्डली ये, जिसमें आप देखेंगे तो तीन लाइन भी नहीं है। बट मैंने यहाँ पे क्या लिखा है, int I is equal to one. पहली बात तो हमारा जो कोड होगा आई से स्टार्ट होगा, हम चाहे तो ज़ीरो से भी कर सकते हैं। अगर आपके पास क्वेश्चन है कि ज़ीरो से टेन तक प्रिंट करना है तो यहाँ पे आप जब इनिशियलाइज कर रहे हैं तो आप काउंटिंग ज़ीरो से स्टार्ट कर सकते हैं। फिर आपने यहाँ पे कंडीशन दी I greater than and equal to ten, मतलब आई दस से छोटा होना चाहिए या बराबर होना चाहिए, तो जब तक दस तक काउंट चलता रहना चाहिए। एंड ये रहा हमारा इंक्रीमेंट ऑपरेटर जो आपका काउंट बढ़ा रहा है। इसकी वर्किंग मैं आपको ऐसे समझाती हूँ। पहले आई में हमने यहाँ पे वन इनिशियलाइज कर दिया, फिर हमने यहाँ पे चेक किया क्या वन हमारा टेन से छोटा है, जी हाँ छोटा है, तो हमने उसको यहाँ पे प्रिंट कर दिया। फिर उसके बाद ये इंक्रीमेंट ऑपरेटर पे पहुंचा, अब आई की वैल्यू टू हो गई है। टू होने के बाद इसने यहाँ पे चेक किया क्या टू टेन से छोटा है, हाँ छोटा है, तो इसने आके प्रिंट कर दिया। उसके बाद फिर इसने इंक्रीमेंट ऑपरेटर ने आई की वैल्यू इंक्रीज कर दी, अब आई की वैल्यू थ्री है। उसके बाद फिर यहाँ पे इसने यहाँ पे कंडीशन पे चेक किया क्या थ्री टेन से छोटा है, हाँ छोटा है, तो इसने यहाँ पे थ्री प्रिंट किया। सिमिलरली जब तक ये टेन से छोटा होता है या टेन के बराबर होता है, ये कंडीशन चेक कर रहा है एंड अगर टेन के बराबर वो आ गया उसके बाद ना ही वो इंक्रीमेंट करेगा ना ही लूप चलेगा। सो आई होप आपको फॉर की वर्किंग एंड फॉर का syntax सही से समझ में आ गया हो। ज़्यादा प्रैक्टिस के लिए आई होप आप कुछ चीज़ें ऐसे प्रिंट करेंगे जैसे print ten to one and, uh, print, uh, even numbers even number from 1 to 10 और print print odd number.
And guys, बहुत ही इंपॉर्टेंट बात, हमने यहाँ पे java Tutorial की सीरीज में 10 लेक्चर्स ऑलमोस्ट अपलोड हो गए हैं एंड और भी लेक्चर्स यहाँ पे शेड्यूल्ड हैं जो कि आपको time to time between 2 to 3 days आपको मिलते रहेंगे। तो प्लीज़ प्लेलिस्ट को फॉलो करिएगा ताकि आपसे कोई भी इंपॉर्टेंट टॉपिक मिस ना हो।
फ्रॉम 1 टू 10। सो कुछ ही एग्जांपल्स करने के बाद आपको फॉर का जो स्ट्रक्चर है और उसकी वर्किंग है पूरी क्लियर हो जाएगी। एंड ये करते वक्त अगर आपको कोई भी डाउट्स आते हैं तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन पे कमेंट करिएगा, या आप हमारे टेलीग्राम चैनल पे भी ज्वाइन कर लीजिएगा जो कि डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक प्रोवाइडेड है। एंड वहाँ पे आपको अगर यहाँ पे कहीं भी अटकते हैं किसी भी लॉजिक में कोई भी दिक्कत आती है तो प्लीज़ हमें वहाँ पे रेफर करिए ताकि आपके सभी डाउट्स को हम इजीली क्लियर कर सकें। सो आई होप आपको आज का लेक्चर पसंद आया हो। वीडियो को प्लीज़ लाइक करिएगा, कमेंट करिएगा एंड दोस्तों में शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। Thank you.